आज हम बना रहे हैं black forest cake और इसे हम बनाने वाले हैं कढ़ाई में। इसे बिगनर भी इसे बहुत ही इजीली बना सकते हैं। तो करते हैं शुरू। तो अब हम cake का बैटर तैयार कर लेते हैं। पहले हम ड्राई इंग्रेडिएंट को छान के रख लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने एक कप ये गेहूं का आटा लिया है, आप मैदे का भी यूज कर सकते हैं। और अब हम डालेंगे कोको पाउडर। तो यहाँ पर मैंने two tablespoon cocoa powder लिया है और यहाँ पर मैं कॉफी ले रही हूँ वन फोर टी स्पून, जिससे एक अच्छा कॉफी का जो टेस्ट आता है वो उसमें आएगा। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। डालेंगे one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda यानी कि मीठा सोडा। और अब इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को छान लेते हैं। अब ले लेंगे हम आधा कप शक्कर, आधा कप दही लेंगे। ताजा दही होना चाहिए, ज्यादा पुराना दही हमें नहीं यूज करना है। वन टीस्पून वेनिला एसेंस लेंगे। अब डालेंगे एक चौथाई कप तेल। तो तेल वो ले जिसमें कोई तीखी स्मेल नहीं होनी चाहिए, यानी कि सरसों का तेल, ऐसा तेल नहीं लेना है। यहाँ पर मैंने सनफ्लावर ऑयल का यूज किया है। मिक्स कर लेते हैं, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शक्कर अच्छे से घुल जानी चाहिए। तो ये हमने मिक्स कर लिया है। तो अब हम कढ़ाई को प्री हीट करने के लिए रख देते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई ले ली है और इसमें अंदर नमक डाल दिया है। ये मेरा बहुत बार यूज किया हुआ नमक है, इसलिए डार्क हो गया है। आप इसे कई बार यूज कर सकते हैं। ऊपर स्टैंड रख दिया है, गैस को ऑन कर दिया है और इसे मीडियम फ्लेम पे सेट कर दिया है। और इसे अब हम प्री हीट करेंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। cake टिन को तेल से ग्रीस कर लेते हैं। ये हाइटेड cake मैं बनाना चाह रही हूँ तो मैंने पाँच इंच का लिया है, आप चाहे तो छह इंच का भी ले सकते हैं। तेल हमने अच्छे से अप्लाई कर दिया है सभी तरफ। अब हम थोड़ा सा इसमें आटा डालेंगे और ऐसे इसको सभी तरफ फैला देंगे। साइड में भी हम इसी तरीके से फैलाएंगे। ये देखिए हमने अच्छे से फैला दिया है और जो एक्स्ट्रा है इसे हम निकाल देंगे। और अब इसमें हम तो अब इसके अंदर अब हम ये ड्राई इंग्रेडिएंट डाल देते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, मिक्स करेंगे, फिर और डालेंगे। बैटर देखिए यहाँ पर बहुत टाइट है, तो इसके लिए अब हम दूध डालेंगे। तो हम एक बार में ज्यादा दूध नहीं डालेंगे, वन टेबल स्पून डालेंगे, फिर लगेगा तो और डालेंगे और मिक्स करेंगे। स्पैचुला का यूज कर लेते हैं इसे अच्छे से मिक्स करने के लिए। अगर आपके पास नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं।
और अब इसमें डाल देते हैं वन टीस्पून विनेगर यानी सिरका। अगर आपके पास हो तो आप डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो इसमें मुझे जो दूध लगा है वो लगा है करीबन एक तिहाई कप दूध लगा है मुझे। ये डिपेंड करता है कि आटा कैसा है, बारीक है मोटा है, आप मैदा यूज कर रहे हैं कि आटा यूज कर रहे हैं, इसलिए जरूरत के अनुसार आप दूध इसमें मिक्स करें। अब हम डाल देते हैं इसको cake टिन में। तो ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ये इस तरीके से रिबिन्स इसमें बन रही है ना, ऐसी बननी चाहिए, पर रुक रुक के नहीं गिर रहा है ये। तो इसे दो से तीन बार टैप कर लेते हैं, रख देते हैं इसके अंदर और अब इसे हम ढक देते हैं। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे सेट करेंगे और तीस मिनट बाद इसे चेक करेंगे। तीस मिनट हो गए हैं, cake को चेक कर लेते हैं। तो टूथपिक या चाकू को बीच में डाल के हम चेक करेंगे और ये देखिए अभी बैटर इसमें लगा हुआ आ रहा है, यानी कि अभी बना नहीं है। तो थोड़ी देर अभी इसे हमें और बेक करना होगा। तो दस मिनट के लिए अभी हम इसे और बेक होने देते हैं, फिर चेक करेंगे। चेक कर लेते हैं, टूथपिक बीच में डालेंगे और ये देखिए बिल्कुल क्लीन निकल कर आई है, यानी कि cake बन गया है। और इसे बनने में पैंतालीस मिनट लगे हैं। तो ये डिपेंड करता है गैस की फ्लेम पर, कढ़ाई पर, cake टिन पर, बैटर पे। इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। cake ठंडा हो चुका है तो इसे अब डिमोल्ड कर लेते हैं। तो उसके लिए चाकू से पहले आप किनारों को थोड़ा रिलीज कर लें, ऊपर प्लेट रखें। तो आगे की तैयारी भी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चेरी ले ली है, तो इसे कट कर लेते हैं। ये बिना बीज वाली चेरी है। चॉकलेट को इस तरीके से हम निकाल लेते हैं, इसका यूज हम डेकोरेशन में करेंगे। तो इसे भी हम फ्रीज में रख लेते हैं और आइसिंग करते हैं। cake को कट कर लेते हैं। तो ये ऊपर वाले हिस्से को पहले हटा देते हैं, ये थोड़ा उठा हुआ है। और अब हम काटेंगे। तो उसके लिए पहले क्या करेंगे, आधा से एक इंच अंदर इस तरीके से नाइफ को लेते हुए एक मार्क बना लेंगे और फिर धीरे धीरे इसे अंदर लेते जाएंगे नाइफ को, इससे बिल्कुल एक जैसा कटेगा। ये देखिए, तो तीन लेयर में मैं कट कर रही हूँ cake को। व्हिप क्रीम ले ली है, ये नॉन डेयरी क्रीम है, इसमें आइस नहीं होनी चाहिए, यानी कि जब आप क्रीम निकालें थोड़ी देर निकाल के इसे फ्रीजर में से निकाल के फ्रिज में रख दे दो एक घंटे पहले, जिससे इस पर आइस नहीं रहे। और इसे अब हम बीट करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे लो स्पीड पे बीट करेंगे, फिर धीरे धीरे इसकी स्पीड को बढ़ाएंगे।
और तीन चार मिनट में आप देखेंगे कि आपका अच्छा सा स्टिफ पिक आ गया है, मतलब कि गिराने पर भी गिर नहीं रहा है। इस तरीके से क्रीम बीट होनी चाहिए। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट जो ये बीट हुई है। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप करीबन पानी लिया है और इसमें करीबन दो चम्मच मैं चॉकलेट सिरप डाल रही हूँ। आप चाहें तो दो चम्मच शक्कर भी डाल सकते हैं। cake बोर्ड ले लेंगे और उस पर थोड़ा सा क्रीम अप्लाई कर लेते हैं, जिससे cake इधर उधर खिसके नहीं। और बीच वाली cake की लेयर उसे हम पहले रखेंगे, मॉइस्ट करेंगे जो हमने अभी सिरप तैयार किया है। इससे cake अच्छा सॉफ्ट रहता है। इस तरीके से क्रीम को फैला लेंगे और इस पे मैं थोड़ा सा ये हमारा क्रश किया हुआ चॉकलेट भी डाल देती हूँ और ये चेरी भी हम डाल देंगे। और अब ये ऊपर वाली जो cake की लेयर थी वो रखेंगे इस तरीके से उल्टा और इसे भी मॉइस्ट करेंगे। सेम प्रोसीजर फिर से रिपीट करेंगे और ये सबसे नीचे वाली cake की जो लेयर थी वो सबसे ऊपर रखेंगे। ऊपर वाली लेयर में हम चॉकलेट और चेरी नहीं डालेंगे। साइड में भी एक क्रम कोटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से क्रम कोटिंग करने से फ़ायदा ये होता है कि बाद में आपको परेशान नहीं करते हैं। तो अभी हमने क्रम कोटिंग कर ली, इसे करीबन आधा घंटे के लिए हम फ्रीज में रख देते हैं, जिससे थोड़ा सा ये सेट हो जाए और फिर इसकी फाइनल इसकी आइसिंग करेंगे।
यहाँ पर लिया है नूर का इक्कीस नंबर का स्टार नोजल और इसमें आप क्रीम फिल कर देते हैं पाइपिंग बैग के अंदर।
इस पाइपिंग बैग की हेल्प से हम क्रीम को फैला देंगे। इससे इजी हो जाता है, इवनली एक जैसा जो है पूरे cake पे आप क्रीम को अप्लाई कर पाएंगे। और इस तरीके से इसे हम इवन कर लेंगे स्क्रैपर और पैलेट नाइफ की हेल्प से। नाइफ को हमेशा क्लीन रखना है, जब आप फिनिशिंग दे रहे हो तो आप किसी भी क्लीन क्लॉथ से इसे साफ करते रहें। इस cake में एक और बेनिफिट ये होता है कि बिगिनर इसे इजीली बना सकते हैं, क्योंकि इसमें फिनिशिंग ज़्यादा cake को देने की ज़रूरत नहीं होती है। और साइड की क्रीम को क्लीन कर लेते हैं पहले। थोड़ा सा हम नोजल को ऊपर रखेंगे और और अब चेरीज को इस पर इस तरीके से लगा देते हैं। cake को पकड़ेंगे और इस पर चॉकलेट्स डालेंगे। वैसे आप स्पून का या फिर कार्ड का यूज़ करके अगर आप चॉकलेट को इस तरीके से लगाएंगे तो ठीक रहता है, क्योंकि नहीं तो हाथों की गर्मी से ही चॉकलेट मेल्ट होने लग जाती है और फिर वो अच्छे से अप्लाई नहीं होती है। और हम इसमें थोड़ी बीच में भी डाल देते हैं, थोड़ी यहाँ पे नीचे साइड डिज़ाइन बना देते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा cake बन के तैयार हुआ है। बहुत इजी है इसे बनाना, तो बनाइए। और अगर आपको मेरा तरीका पसंद आया हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.